Everyone, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So जैसा कि आपको इस वीडियो में आपको पता चल ही गया होगा कि हम बात करने वाले हैं जो class 11 की इंग्लिश की बुक है उसके Chapter 11 The three Vows का पार्ट 2, यानी कि पहला पार्ट हमने ऑलरेडी कवर कर रखा है जिसमें हमने इस पैराग्राफ तक हमने पढ़ाई की थी। अगर इसके बारे में आपको वीडियो पिछली, पिछली वाली देखनी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, आप जाके ज़रूर देख लेना। तो चलिए अब शुरू करते हैं। हमने ऑलरेडी एक पार्ट कवर कर लिया है। तो अभी बात चल रही थी कि गांधी जी जो थे ना, stares at K C Azad penetratingly from the upper part of his glasses and remain silent. तो बात ये है कि गांधी जी जो थे ना वो, अ, केसी आज़ाद को अपनी जो चश्मे हैं, अब उनके जो ऐनक थी है ना, अपने चश्मे के ऊपरी भाग में से पैनी दृष्टि से उसको देखते हुए चुप रहे, है ना। फिर क्या होता है, केसी आज़ाद बोलते हैं what are the three vows, है ना। जैसे जब जैसे ही महात्मा गांधी ने बोला था कि आपको अगर आश्रम में रहना है, पिछले पार्ट में मैंने कवर किया था कि अगर आपको आश्रम में रहना है तो आपको तीन जो शपथ हैं वो लेनी पड़ेंगी। तो केसी आज़ाद जो हैं बहुत ही अचंभे में बोलते हैं, अच्छा वो कौन से हैं भाई तीन शपथ, हमें बताइए। फिर आ, बताया जाता है वहाँ के नाटक के बारे में, मतलब वहाँ के दृश्य के बारे में बताया जा रहा है कि महादेव देसाई जो कि उनके सेक्रेटरी थे, is seen beaming with a broad smile as though pleased at the discomfit, discomfiture of the brown sahab. तो बताया जा रहा है कि जो महादेव देसाई थे ना, वो खुलकर मुस्कुराता हुआ दिखाई पड़ता है, जैसा कि वह भूरे साहब की घबराहट से प्रसन्न हुआ हो। यानी कि केसी आज़ाद जब ऐसे पूछते हैं ना कि वो तीन शपथ क्या हैं, तो इस बात पे महादेव देसाई प्रसन्न होते हैं एक तरीके से। अब देखिए आगे क्या होता है। गांधी जी बोलते हैं you must not look at women with desire. भाई पहली शर्त ये है कि आप किसी भी स्त्री को इच्छा की दृष्टि से नहीं देखोगे, है ना। तो केसी आज़ाद बोलते हैं बट लेकिन my girlfriend paid my fare, लेकिन ऐसा है कि मेरी जो सहेली थी, मेरी जो गर्लफ्रेंड थी, उसने तो मेरी यात्रा का जो किराया था उसको पे किया था, फेयर मतलब किराया, है ना। और अभी की बात ऐसी कि she is in jail in Ireland, और बात ऐसी है कि अभी वो जेल में है आयरलैंड के दूसरे देश में, है ना। I will be dreaming of her at night if I don't think of her during day time. तो कहते हैं कि देखिए ऐसा है, उसने मेरा किराया वगैरह दिया था जब, और वो अभी आयरलैंड की जेल में है, और अगर मैं दिन में नहीं सोच सकता हूँ, है ना, तो कम से कम रात में तो उसको सपने देख सकता हूँ ना। तो गांधी जी बोलते हैं looking away with an with an amused smile, then he turns and says, मतलब मनोरंजन की मुस्कान से दूसरी ओर देखते हुए गांधी जी उसकी तरफ देख कर कहते हैं, है ना, फिर से कि you can dream of her at night but not think of her during day time. ठीक है, चलो तुम उसके बारे में रात को सपना देख लेना, परंतु दिन में उसके बारे में नहीं सोच सकते, ये तुम्हारी पहली शपथ है। ठीक है, किसी आज़ाद बोलते हैं यार डिफ़िकल्ट है, है ना, चलो ठीक है।
गांधी जी बोलते हैं why is she in jail, एक बात बताओ वो जेल में क्यों है अभी? तो केसी आज़ाद बोलते हैं she was working with Madam Maud Gonne in the Irish freedom movement. मतलब इस मैडम के साथ वो आज़ादी की लड़ाई लड़ रही थी, है ना। तो the British police accused her of gun running as she came with two Irish men from Liverpool who had a pistol each. यानी कि जब वो जो मैडम मडगन थी उनके साथ मिलकर आयरलैंड की स्वतंत्रता के लिए आंदोलन में भाग ले रही थी ना, तो दो आयरिश पुरुष जो थे जिनके पास एक एक पिस्तौल थी उनके साथ लिवरपूल से आई थी, तो ब्रिटिश पुलिस ने उस पर बंदूकों की तस्करी का आरोप लगा दिया और इस वजह से उनको जेल में डाल दिया। चलिए आगे देखते हैं। गांधी जी बोलते हैं they had pistols, she likes violence. मतलब क्या उनके पास पिस्तौलें थी? क्या उस औरत के पास, तुम्हारी जो गर्लफ्रेंड है उसके पास पिस्तौलें थी? शी लाइक्स वायलेंस, क्या उसको अहिंसा पसंद है, है ना? क्या मतलब सॉरी, क्या उसको हिंसा करना पसंद है, अच्छी लगती है क्या उसे? तो केसी आज़ाद बोलते हैं सो द ब्रिटिश से, ब्रिटिश ऐसा ही तो कहते हैं, अब क्या कर सकते हैं। फिर गांधी जी बोलते हैं अच्छा, you can think of her courage in working for Irish freedom to inspire you to work here but not desire her body. देखिए कितने अलग भाव में गांधी जी बातों को रखते हैं और फिर बोलते हैं ये चीज़ें जानने के बाद कि वो औरत जो है आयरिश फ्रीडम के लिए लड़ रही थी मूवमेंट में, तब वो जेल में गई है। तो वो कहते हैं ठीक है, तुम उस औरत के बारे में सोचना कि भाई वो कितने साहस से लड़ाई लड़ रही है, है ना, फ्रीडम आज़ादी की लड़ाई लड़ रही है, जिसकी वजह से वो साहस तुम्हें प्रेरित करे और इंस्पायर करे, राइट, ताकि तुम यहाँ पर काम कर पाओ। तो ठीक है, उस औरत के बारे में इस मोटिव से सोचना but not desire her body, उसकी देह की रिलेटेड मत सोचना, राइट, है ना, उसकी शरीर की इच्छा की इन पर्सपेक्टिव से मत सोचना, राइट। चलिए केसी आज़ाद बोलते हैं कंफ्यूज्ड, अम्यूज्ड एंड साइलेंट, यानी कि जो केसी आज़ाद थे उलझन में पड़ चुके हैं, हंसी आना होकर भी वो चुप रह रहे हैं, ठीक है। I am not sure that one can compartmentalize one's thought about a women, कि वो बोलते हैं कि मुझे विश्वास नहीं है कि कोई व्यक्ति किसी स्त्री के बारे में विचार को विभक्त कर सकता है, मतलब उसके बारे में सोचते हुए भी नहीं सोच सकता, ऐसा कैसे हो सकता है। I love her for her beauty, मैं उनकी सुंदरता के लिए उसे पसंद कर करता हूँ। ऑल्सो फॉर हर करेज, उसकी साहस की भी दाद देता हूँ, है ना। I will be dreaming of her at night if I do not think of her during day time. वही फिर से वही बात बोलते हैं, अगर मैं दिन में नहीं सोच पाया तो रात में तो ज़रूर उनके ख्वाब देखूंगा उसके, ठीक है। गांधी जी बोलते हैं you can dream of her at night but not think of her during day time, फिर से वही बात बोलते हैं। किसी जात बोलते हैं अरे अब चलिए दूसरा शपथ समझा ही दीजिए हमें। बोलते हैं what is the other वो, है ना, क्या दूसरा जो शपथ है वो बताइए। तो गांधी जी बोलते हैं you must not drink liquor here. Liquor का मतलब होता है मदिरा पान, है ना, तो आपको यहाँ पर भाई मदिरा पान से दूर रहना होगा। तो केसी आज़ाद बोलते हैं एम्बैरेस्ड, And wiping the sweat off his face, यानी कि सिचुएशन बताया जा रहा है कि जो केसी आज़ाद थे ना, परेशान होकर चेहरे से पसीना पोंछते हुए, यार ये दूसरा शपथ तो और ख़तरनाक बोल दिया इन्होंने, है ना। But I am pub crawling in in London. कहते हैं केसी आज़ाद कि यार ऐसा है महात्मा जी, मैं तो लंदन में मधुशालाओं के चक्कर लगाता रहता हूँ, है ना, और आप कह रहे हैं कि दारू छोड़ दो। We writers write from pub talk. वो कहते हैं कि ऐसा है कि हम जो लेखक है ना, जाहिर सी बात है केसी आज़ाद तो लिखने के लिए आए थे नोवेल, तो कह रहे हैं अपने बारे में कि हम जो लेखक होते हैं वो तो मधुशाला की बातों से ही लिखते हैं, मतलब आधा ध्यान हमारा उधर रहता है और तब हमारे अंदर जुनून जागता है लिखने का। I have never been drunk, वो कहते हैं कि मैं कभी मदहोश नहीं हुआ, ऐसा तो नहीं है। Only once when I mix my drinks in the inner temple, मैं अपने जब इनर टेम्पल में शराब मिला ली थी तभी मैं एक बार मदहोश हुआ था, ऐसे करके वो बता रहे हैं कोई इंसिडेंट। तो गांधी जी बोलते हैं फर्मली, मतलब बहुत दृढ़ता से, ऐसा होता है ना, you may drink in London but not here. ठीक है भाई, आप लंदन में पीते थे लेकिन यहाँ नहीं पी सकते हैं। You will find yourself writing without liquor if you become intoxicated with truth. तो कहना चाह रहे हैं गांधी जी, देखिए ऐसी बात है कि अगर आपको आ, मतलब आप बिना शराब पिए लिखोगे यदि आप पर सत्य का नशा चढ़ा गया, यानी कि उनका कहना है कि अगर आप मदिरापान नहीं करोगे तो आप पर सत्य का नशा चढ़ा रहेगा, ट्रुथ का नशा चढ़ा रहेगा और जिस वजह से आप अच्छा लिखोगे, इनका मानना ये है। चलो वो भी बात मान ली। अब केसी आज़ाद बोलते हैं सर थर्ड वो भी बता दो, है ना, क्या है तीसरी शर्त क्या है? तो गांधी जी बोलते हैं you will have to clean latrines once a week as we do by turns. कहते हैं भाई ऐसा है, जो तीसरा शपथ है वो ये है कि आपको यहाँ के वीक मतलब जो लैट्रिन्स हैं उनको वीकली बेसिस पे साफ करना पड़ेगा, जैसा कि हम लोग भी करते हैं टर्न बाय टर्न, राइट। तब तो केसी आज़ाद का क्या कहना है, I have come to learn to like Uka. वो कहते हैं कि मैं यहाँ तो आया हूँ, आया ही हूँ उका की तरह सीखने के लिए। I will clean latrines willingly, ठीक है मैं बिल्कुल खुशी से सफाई कर दूंगा, ठीक है। गांधी जी बोलते हैं Mahadev give him the little guest cottage to stay in there. तो <laughs> महादेव को बोलते हैं सेक्रेटरी को, देखो भाई महादेव, चलो ये बात तीनों शपथ मान रहे हैं तो इन्हें यहाँ पर एक जो गेस्ट कॉटेज है, है ना, रहने का कुटिया जो है वहाँ पर इनको ठहरने का प्रबंध करो इनका। तो महादेव देसाई बोलते हैं वेयर इज़ योर लगेज, अरे सर बताओ आपका लगेज कहाँ है, चलो ले चलते हैं, है ना। तो केसी आज़ाद बोलते हैं I left it in the left luggage room, है ना, एट अहमदाबाद स्टेशन। वो तो कहते हैं कि केसी आज़ाद बोलते हैं मैंने तो उसे अहमदाबाद के स्टेशन पे जो अमानत घर है तो होता है ना, मैंने उसमें वहाँ रख दिया है। तो गांधी जी बोलते हैं गो एंड फैच इट, जाओ लेकर आओ उसे, है ना।
फिर आगे बात चलती है, केसी आज़ाद बोलते हैं, Mahatma ji, could you ask the watchman at the gate of the ashram not be angry with visitors but treat them civilly. यानी कि बोलते हैं महात्मा जी एक बात सुनिए, क्या आप आश्रम के जो गेट का चौकीदार है उसको कह देंगे कि वो आगंतुकों से, यानी कि जो गेस्ट आते हैं उनसे नाराज़ ना हुआ करे, बल्कि उनको थोड़ा शिष्टता से व्यवहार करे। यानी कि कुछ, हाँ, बेढंगा सा बोला होगा उस गे-, गेट कीपर ने जिसके बारे में ये बोल रहे हैं केसी आज़ाद, कि थोड़ा उसको समझा दीजिए, वो गेस्ट से ऐसे, अ, बर्ताव ना करे, राइट। तो इस पे गांधी जी बोलते हैं, ओ Acharya Gorkha, others have also complained, Mahadev go call him. बोलते हैं अच्छा अच्छा, वो आचार्य गोरखा की बात कर रहे हैं क्या, जो कि गेट कीपर हैं। आ, बहुतों ने, अल-, दूसरे लोगों ने भी उसके बारे में कंप्लेन किया है, महादेव जी जाइए उन्हें बुला कर लाइए। महादेव देसाई गोज आउट जाते हैं। गांधी जी बोलते हैं let me give you Tolstoy confession. फिर अब बात थोड़ी चेंज हो जाती है और मैं आपको कहते हैं गांधी जी मैं आपको टॉल्स्टॉय का कन्फेशन देता हूँ, है ना। Gandhi ji gets up, goes into the room on the left side. Gandhi ji जो खड़े होकर बाईं ओर के कमरे में चले जाते हैं। फिर केसी आज़ाद के बारे में बात चलती है। केसी आज़ाद क्या कर रहे हैं, looks around at the busy scene, he is tense from the awareness of the Mahatma's moral sense. यानी कि वो चारों ओर व्यस्त दृष्टि, मतलब जो केसी आज़ाद हैं वो चारों ओर व्यस्त दृश्य को देखता है, वो गांधी जी की नैतिकता की भावना के कारण तनाव में है, है ना। मतलब इतना सारा मोरल चीज़ सिखा रहे हैं ना, उससे वो मतलब टेंस हो गया है। कौन? केसी आज़ाद। तो गांधी जी बोलते हैं here is the book, it will teach you to forget your girlfriend. अब देखो गांधी जी बोलते हैं देखो जी एक यहाँ पर बुक पड़ी है, इस बुक को ले लो और इससे आप अपनी गर्लफ्रेंड को भूल जाओगे इसको पढ़ोगे तो। K C Azad, never, I love her, कभी नहीं, मैं उससे प्रेम करता हूँ, मैं ये बुक नहीं पढ़ूंगा, ऐसा बोलते हो, राइट। गांधी जी बोलते हैं all passion ends in tragedy, what is your name. वो बोलते हैं कि देखिए जितने भी भाव वेशों का जो अंत होता है ना, बहुत ही दुखद होता है, तो आपका नाम क्या है? <laughs> फिर केसी आज़ाद बोलते हैं कृष्णचंद्र आज़ाद। देखिए बात कैसे घुमा रहे हैं महात्मा गांधी। वो पूछते हैं देखिए आप चलिए आप अपना नाम बता दीजिए, तो इन्होंने बोला कृष्णचंद्र आज़ाद। फिर and I want to live up to that name, बोल, वो अपना नाम बोलने के बाद केसी आज़ाद बोलते हैं कि मैं इसी नाम के साथ ज़िंदा रहना चाहता हूँ सर, ऐसा मत करना कि ये नाम ही चेंज कर दो। फिर as Krishna I want to be like the love god. वो अपने बारे में अब कृष्ण, uh, जो उनसे जब महात्मा गांधी ने पूछा कि आपका नाम क्या है, तो वो इतना कुछ अपना व्याख्यान कर रहे हैं अपने नाम के बारे में। केसी आज़ाद कहते हैं कि as Krishna I want to be like the love god, यानी कि कृष्ण मेरा नाम इसलिए रखा है क्योंकि मैं भगवान को बहुत, अ, मानता हूँ, प्रेम करता हूँ कृष्ण भगवान से। चंद्र का मतलब होता है मून, है ना। Azad because, because I want to be free, Azad इसलिए रखा क्योंकि मैं फ्री रहना चाहता हूँ। And work for India freedom, क्योंकि मैं देश की, अ, आज़ादी के लिए काम करना चाहता हूँ। फिर गांधी जी बोलते हैं सॉरी, और आगे की लाइन और है। So I had adopted Azad as my nom de plume, I write poems. तो इसीलिए मैंने आज़ाद जो उपनाम है अपनाया है, मैं कविताएं लिखता हूँ। चलिए, गांधी जी बोलते हैं your love God was also the guide of Arjun in the Gita. भाई बात कैसी पलट दी उन्होंने। वो कहते हैं जो आपके भगवान हैं कृष्ण भगवान, वो जो हैं प्रेम के देवता तो हैं ही, है ना। जब जैसा बोला था उन्होंने कि वो प्रेम के देवता हैं इसलिए मैंने कृष्ण रखा था नाम। तो वो बोलते हैं गांधी जी कि आपके देवता जो हैं वो प्रेम के देवता तो हैं ही, साथ ही साथ वही भगवान हैं जिन्होंने गीता में अर्जुन को मतलब पथ प्रदर्शन किया था, रास्ता वो उन्होंने ही दिखाया था। ठीक है। He advised control of the scene, he advised control of the senses. उन्होंने जो सेंस uh, यानी कि हमारे इंद्रियां होती हैं, हमारे शरीर के अंदर जो इंद्रियां होती हैं उसको वश में करने का उपदेश दिया था हमारे कृष्ण भगवान ने। एंड राइटियसनेस, और सच्चाई पर, हाँ, लेटर द टेंट्रिक्स डिवेस्ड हिम, सच्चाई पर चलने का भी उन्होंने संदेश दिया था। बाद में तांत्रिकों ने उसे दूषित कर दिया। Any anyhow show me your novel. इतना सब बोलने के बाद महात्मा गांधी बोलते हैं चलो कुछ भी हो, आप अपने नॉवेल जो है ना, उपन्यास जो है मुझे दिखाओ। तो अब जाकर महात्मा गांधी उनका नॉवल लेकर पढ़ते हैं। फिर क्या होता है, Krishnachand Azad opens his portfolio, takes out the manuscript with nervous fingers. मतलब कृष्णचंद आज़ाद जो हैं अपना पोर्टफोलियो खोलते हैं, है ना, जो भी अपना उनका जो पत्र धारण किए हुए रखता है उसको पोर्टफोलियो बोलते हैं। तो उसको खोलते हैं, उसमें से जो मैन्यूस्क्रिप्ट उन्होंने लिखी है, है ना, उसको पांडुलिपि बोलते हैं हिंदी में, उसको अपने नर्वस फिंगर्स से, है ना, कांपती हुई उंगलियों से निकालते हैं। The Mahatma opens the first page after turning over the title page. Title page खोलने के बाद उन्होंने फर्स्ट पेज खोला, रीड द फर्स्ट पैराग्राफ, पहला पैराग्राफ पढ़ा। देन ही स्माइल्स, फिर वो हंसते हैं, मुस्कुराते हैं Gandhi ji. Looks at Krishnachand Azad benignly, है ना, बेनिंगली एंड सेज, वो कृष्ण आज़ाद पे मुस्कुराते हैं और बड़ी सौम्य दृष्टि से देखकर कहते हैं कि गांधी जी बोलते हैं ना कि mocking bird with a vengeance, कहते हैं कि पूर्णतः नकलची पक्षी। कहने का मतलब है गांधी जी ये एक वर्ड बोलते हैं केसी आज़ाद के लिए कि तुम यार पूरी तरीके से कॉपी कोड कॉपी कैट हो, एक तरीके से नकलची पक्षी हो तुम, है ना। सच बिग बिग वर्ड्स, तुमने अपने नोवेल में इतने बड़े बड़े वर्ड्स यूज़ किए हैं, ऐसा क्यों? You don't know that Harijan sing moan groan and say a few words. कहने का मतलब है जो हरिजन है ना, जो हरिजन होते हैं, है ना, वो आहें भरते हैं, कराहते हैं, सिसकियाँ भरते हैं। They never talk in such big words, है ना।
वे इतने बड़े बड़े शब्दों में नहीं बोलते हैं। You want to make them into Doctor Johnson, क्या आप इन हरिजन लोगों को डॉक्टर जॉनसन बनाना चाहते हो क्या? डॉक्टर जॉनसन बहुत बड़े राइटर हैं, तो उनके बारे में ऐसा जो जैसे आप बात समझो, हुआ क्या कि आप अगर कोई आ, आ, कोई भी डोमेन लेते हो, जैसे कि आप ही अगर राइटर बनना चाहते थे, आप चाहते हो तो आप किसी बड़े राइटर को फॉलो करते हो, राइट। अब उसी चीज़ को आप कॉपी भी करोगे ना कि आप अपनी भी राइटिंग में चाहोगे कि अच्छे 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 वर्ड्स मैं भी लिखूं अपने नॉवेल्स में, तो ऐसा इन्होंने किया था। तो गांधी जी उस पर बात छेड़ते हैं कि क्या तुम उनकी बातों को कॉपी करना चाहते हो क्या? और बात अगर तुम हरिजन की कर रहे हो, तुम अपने राइटर राइटिंग में हरिजन के बारे में लिख रहे हो जो कि बिल इतने वर्ड्स, बड़े बड़े वर्ड्स तो बोलता ही नहीं है रियलिटी में, तो ये तो अच्छा नहीं होगा ना नोवेल में तुम्हारा। तो के सी आज़ाद बोलते हैं, हम्बल्ड, विनम्रता से लज्जित होकर बोलते हैं, I have been following the method of James Joyce. वो कहते हैं देखिए सर, ऐसा है कि मैं जेम्स जॉयस के पात्रों को, है ना, उसका मतलब अब उनका ढंग अपना रहा था, stream of consciousness of characters, जैसा वो आ, मतलब बहुत कॉन्शियस तरीके से लिखते हैं, जिस वे में उस कैरेक्टर्स को ढालते हैं, उस तरीके को मैं अपना रहा था। He has coined a new language, उन्होंने एक नए लैंग्वेज का इजाद किया है, with puns, satirical words, joined words, poetic phrases, मतलब ये सब तरीके हैं एडिटोरियल भाषा में, जैसे कि उन्होंने उपहासात्मक शब्द यूज़ करते हैं, कविता के शब्द यूज़ करते हैं। तो I thought if I also use big words and make puns, English people will think I have mastered the English language. देखिए वही बात निकली मैंने जो पहले बोली थी आपसे कि उन इन्होंने सोचा कि इसी आज़ाद ने कि यदि मैं बड़े बड़े शब्दों का प्रयोग करूँगा तो जो मैं क्या हूँ ना, आ, लोग मुझे समझेंगे कि मैं इंग्लिश में मास्टर बन चुका हूँ। तो आगे गांधी जी क्या बोलते हैं, I thought the same in London. भाई देखो ऐसी बात है, गांधी जी बोलते हैं मैंने भी ऐसा ही सोचा था जब मैं लंदन में था। Then an English friend a Quaker told me to write simply. फिर वहाँ वहाँ पे मुझे ना जो इंग्लिश फ्रेंड था मेरा जिसका नाम था क्वेकर, उसने मुझे सिंपली तरीके से लिखने का तरीका समझाया। I began to translate into English from the Gujarati. तो मैं क्या करने शुरू कर दिया, इंग्लिश से गुजराती में, सॉरी गुजराती से इंग्लिश में सिंपली ट्रांसलेट करना शुरू कर दिया। Why don't you write in your language language. तो गांधी जी को उसने बोला कि तुम क्यों नहीं अपने लैंग्वेज में लिखते हो। तो ये सारी व्याख्यान जो है गांधी जी अपने बारे में बता रहे हैं कि देखो भाई सिंपल लिखो कुल मिलाकर, ठीक है। तो K C Azad, I have no long language. K C Azad बोलते हैं देखिए सर ऐसा है कि मेरे पास तो कोई लैंग्वेज ही नहीं है। My mother tongue is Punjabi, मेरी जो मदर टंग है वो पंजाबी है। बट the सरकार has appointed English and Urdu as court language. लेकिन बात ऐसी है कि आ, जो कोर्ट है, है ना, जो सरकारी काम होते हैं, अदालत जो है, उसमें भाषा कौन से नियुक्त किया गया है, या तो अंग्रेजी या फिर उर्दू, ठीक है। एक्सेप्ट भाई Vir Singh and Dhaniram, few of us write in Punjabi, यानी कि अगर सिवाय भाई वीर सिंह और धनीराम को छोड़ दिया जाए तो हम में से कुछ ही अपनी भाषाओं में लिखते हैं, ठीक है। The only novel writer is Nanak Singh. जो केवल राइटर है पंजाबी में वो कौन है? मोहम्मद इकबाल, सॉरी राइटर नानक सिंह है। There were no publisher in Punjabi और Urdu. Even doctor Mohammad Iqbal writes in Urdu and Persian, not in Punjabi. यानी कि आ, कहा जा रहा है कि डॉक्टर मोहम्मद इकबाल भी उर्दू और फारसी में लिखते हैं, पंजाबी में नहीं, है ना। No one can earn his living as a writer in Punjab. In English my novel may get publish in London. कहते हैं कि भाई बा, गांधी जी बात ऐसी है कि अगर मैं पंजाबी में अगर चीज़ें लिखूंगा तो हम लोग अर्न नहीं कर पाएंगे, कमा नहीं पाएंगे ज़्यादा, और यहाँ तक कि मैं अपनी चीज़ों को मतलब नॉवेल्स को लंदन में भी नहीं पब्लिश कर पाऊँगा, ठीक है। तो गांधी जी क्या बोलते हैं, अच्छा write in any language that comes to hand, चलो ठीक है, आपको जो भाषा ठीक लगे उसमें लिखो, बट से what हरिजन से, लेकिन एक बात सुन लो, जो हरिजन जो कह रहे हैं उन्हीं के तरीके से लिखो। मतलब जिस कैरेक्टर के ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो, जिस कैरेक्टर के बारे में अपनी टिप्पणी कर रहे हो, अपने बात अपने नोवेल में लिख रहे हो, तो भाई उसकी रियलिटी को देखो ना, उसी चीज़ को लिखो। एंड द पुअर से, और जो निर्धन क्या कहते हैं उसके बारे में वही सब चीज़ें लिखो। ट्रांसलेट देयर स्पीच लिटरली, उनकी भाषा का शाब्दिक अनुवाद करो, मतलब जैसा वो करते हैं वैसे ही अनुवाद करो। Don't use these and those, ऐसी चीज़ें मत यूज़ करो। Above all you must be sincere, मतलब कि सबसे बढ़कर आपको ईमानदार सच्चा बनना चाहिए, है ना, ट्रुथफुल होना चाहिए। Write of life, write of life as it really is, और जीवन के बारे में वैसे ही लिखो जैसा ये वास्तव में है। Of the poor few writers have written about the poor, only Sarat Babu and Premchand I hear. यानी कि अगर गरीबों के बारे में बात करूं तो बहुत कम लेखों ने लेखकों ने गरीबों के बारे में लिखा है, जैसे कि शरद बाबू और प्रेमचंद जी ने लिखा है, मैंने ऐसा सुना है, गांधी जी बोलते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं क्या होता है। केसी आज़ाद बोलते हैं मियाँ कल्पा कि मैं अपराधी हूँ, if I may use a Latin word, मतलब अगर मैं लैटिन वर्ड यूज़ करता हूँ तो आ, देखा जाए तो मियाँ कल्पा, मैं एक अपराधी हूँ। Guilty, I will rewrite the whole book but in novel I have I have to use imagination. फिर वो कहते हैं कि मैं तो इस बात का अपराधी हूँ, मैं इस सारे उपन्यास को फिर से लिखूंगा, परंतु उपन्यास में मुझे कल्पना का प्रयोग तो करना ही पड़ेगा, है ना।
सोचना पड़ेगा। इन इट मीन्स ये कहते हैं गांधी जी बोलते हैं talk to Uka and other people, जाओ जाके उका से बात करो और कुछ अलग लोगों से भी बात करो। Accept them as your brothers and sister, उनको अपने भाई बहन की तरह मानो। I will read your novel after you revise it. जब तुम रिवाइज कर लोगे ना उन सबसे मिलने के बाद अपने बातों में आ, आपको खुद ही चेंज दिख जाएगा, तो अपने नोवेल में कुछ लिखोगे तब मुझे रिवाइज करने के बाद मुझे फिर से पढ़ाना, ठीक है। Mahadev Desai came back with Acharya Gorkha. तब तक आ, वो जो सीन था आचार्य गोरखा को बुलाया गया था, जो गेट कीपर था, तो उसको लेकर आते हैं। आगे देखिए गांधी जी बोलते हैं what did he say to you Azad. Gandhi ji बोलते हैं आज़ाद से, अच्छा आज़ाद क्या कहा था आचार्य गोरखा ने आपसे? केसी आज़ाद बोलते हैं he said don't enter the ashram, sit there on the culvert. I asked him can I have a glass of water, he said go and get it from the pan paan shop. देखिए क्या हुआ है, जो बातें हुई थी उस गेट कीपर के साथ केसी आज़ाद की, वो बातें रख रहे हैं और कह रहे हैं कि देखिए सर मैंने जैसे ही आया था तो उसने कहा था, गोरखा ने बोला था कि आश्रम में मत प्रवेश करो, वहाँ पुलिया पर बैठ जाओ जाके, ऐसा बोला था। मैंने उनसे कहा कि क्या एक गिलास पानी मिल सकता है, तो वो बोले कि जाओ जाकर पान की दुकान पर से ले लो, ठीक है। तो गांधी जी बोलते हैं आचार्य, मतलब क्वेश्चन मार्क है, यानी कि पूछते हैं क्या आचार्य ऐसी बात है, हाँ। आचार्य रिमेन साइलेंट, आचार्य चुप रहता है। फिर गांधी जी बोलते हैं आंसर, जवाब दो भाई, उत्तर दो हमें। Acharya move his head affirmatively, affirmatively मतलब सच्चाई के साथ, हाँ के साथ सिर हिला देना, हाँ। तो गांधी जी बोलते हैं अच्छा, you are to fast for a day and night to cure yourself of your arrogance, है ना। एरोगेंस का मतलब होता है उदंडता। कहते हैं गांधी जी देखो सजा कैसी मिलती है यहाँ पे। गांधी जी बोलते हैं ठीक है, आपने मान ली अपने बात को ना, तो ऐसा है आपको आपकी उदंडता के ठीक करने के लिए एक दिन व रात का व्रत रखना पड़ेगा। We close the door of the ashram against CID. हमने भाई सीआईडी वालों के लिए आश्रम के द्वार बंद कर रखे हैं, हम किसी को नहीं घुसने देते, हमारी यहाँ पे जो भी दिक्कत है, जो भी क्वेरी है, हम खुद ही रिजॉल्व करते हैं। फिर not against everyone who comes to see me, परंतु सभी के लिए नहीं जो मुझे मिलने आते हैं उनके लिए नहीं बंद किया है, डोंट वरी। तो केसी आज़ाद बोलते हैं I told him I had an appointment to see you at four P M. मैंने बोला भी था इनसे कि मेरी चार बजे की मीटिंग है आपके साथ, गांधी जी के साथ। तो आचार्य बोलते हैं you can you came at three P M, आप तो तीन बजे आ गए थे। केसी आज़ाद बोले in our villages guest are welcome at any time. केसी आज़ाद ने बात सही बोली, उन्होंने बोला कि देखिए हमारे गांव में तो ऐसा नहीं है, हमारे गांव में कोई भी गेस्ट किसी टाइम पर आएगा, हमारे उनको उनकी स्वागत की जाती है। तो गांधी जी बोले इट इज़ डिफरेंट here. देखिए ऐसा है ना कि यहाँ पे थोड़ा ये अलग है, यहाँ यह बात भिन्न है। Ashram has rules according to my time table, आश्रम का नियम है मेरी समय सारणी के अनुसार, परंतु but he should not have been rude. लेकिन बात यह है कि इसको दंड नहीं होना चाहिए था जो ये हुआ। ही विल फास्ट, इसे तो भाई व्रत रखना पड़ेगा। Mahadev explain to Azad the routine of the ashram. एक बात अब ये हुई कि रूटीन के बारे में तो इनको पता नहीं था केसी आज़ाद के वो, तो वो बोलते हैं गांधी जी महादेव से कि भाई महादेव इनको आज़ाद को यहाँ के टाइम टेबल के बारे में बताओ, रूटीन के बारे में बताओ आश्रम का। Acharya go fast for one day to conquer your bad manners. Acharya को बोलते हैं जाओ यहाँ से चले जाओ, एक दिन के लिए व्रत रखो ताकि तुम अपने इन दुर्व्यवहारों पर विजय प्राप्त कर सको। महादेव देसाई बोलते हैं गांधी जी, अब देखिए बताया जा रहा है महादेव देसाई सारा कुछ एक्स, आ, मतलब यहाँ पर कच्चा चिट्ठा खोल के रख देंगे कि आपको क्या क्या करना है क्या नहीं करना है। कहते हैं Gandhi ji expects everyone to walk with him at five P M on the dry bed of the Sabarmati. Gandhi ji अपेक्षा करते हैं कि सभी सवेरे पाँच बजे उठकर उनके साथ साबरमती के सूखे तल पर सैर करें। ठीक है जी। सेकेंड थिंग, आफ्टर एब्लूशन, है ना, एब्लूशन का मतलब स्नान। After ablution prayer at six fifteen A M, छः पंद्रह में सुबह सुबह नहाने धोने के बाद प्रेयर करें महात्मा गांधी के साथ। मिल्क और tea in the canteen at seven thirty A M, है ना। उसके बाद से नहाने के बाद से आपको प्रेयर करना है। प्रेयर करने के बाद से आपको चाय दूध जो भी है कैंटीन में साढ़े सात बजे मिलेगा, वो करें आप। फिर वर्क टिल ट्वेल्व नून, बारह बजे तक, दिन के बारह बजे तक अपना काम कीजिए। फिर mid day meal at twelve thirty P M, जो दिन का खाना है वो साढ़े बारह बजे मिलेगा आपको। Siesta from one thirty to three P M, है ना। उसके बाद से जो सिएस्टा, सिएस्टा का मतलब होता है दिन का, दोपहर का जो आराम होता है। तो कह रहे हैं डेढ़ बजे से तीन बजे तक आपको दोपहर का आराम करना है। बाथ, है ना, फिर बाथ, वर्क एट होम और किचन और इन गार्डन। फिर वो बोलते हैं कि आप स्नानघर, रसोई घर या बगीचे में काम कर सकते हैं। Evening prayer at six thirty P M, साढ़े छः बजे की शाम को साय की प्रार्थना करनी है, यानी कि शाम की प्रार्थना की करनी है। Meal at seven thirty P M, साढ़े सात बजे आपको अपना खाना भी ले लेना है। Lights off at ten P M, दस बजे के बाद लाइट्स ऑफ हो जानी चाहिए रात के। Mahatma may see you for half an hour twice a week. Mahatma ji जो हैं आपको सप्ताह में आधे घंटे के लिए दो बार मिल भी सकते हैं। Sundays you are free to go out, Sunday को आप बाहर जाने के लिए स्वतंत्र हैं। भाई इतने रूल्स रेगुलेशन होते थे महात्मा गांधी जी के टाइम पे, तो इसी वजह से अनुशासन को हमेशा फॉलो करते थे। I hope आप समझ पा रहे होगे। आगे है बस दो तीन लाइन से अब उसके बाद चैप्टर ख़त्म है। केसी आज़ाद क्या बोलते हैं, where can I buy a kurta pyjama. Gandhi ji मुझे कहाँ पे कुर्ता पजामा मिलेगा, कहाँ से मैं खरीद सकता हूँ? तो गांधी जी बोले in Khadi Bhandar, not far from ashram. आश्रम से ज़्यादा दूर नहीं है खादी भंडार, वहाँ से जाकर आप कुर्ता पजामा ले लीजिए। K C Azad joins hand to the Gandhi and goes out with Mahadev Desai. फिर गांधी जी को प्रणाम करते हैं हाथ जोड़कर और महादेव देसाई के साथ कुर्ता पजामा खरीदने के लिए वहाँ से खादी भंडार की ओर निकल पड़ते हैं। और इसी तरीके से ये चैप्टर एंड होता है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और फिर भी कोई क्वेरी रहती है मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और अगर मेरे दूसरे चैनल को भी गो थ्रू करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे दूसरे चैनल का भी लिंक डाल दिया है, प्लीज़ एक बार चेकआउट जरूर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home, stay safe. Thank you, thank you so much.